हमें टिप कल मिली थी जब चेक किया तो कुछ भी नहीं था इसलिए हमने सोचा के साथ में टाइम स्पेंट करें ठीक है अजलान का फून आया था मैंने यही कहानी सुनाई है तुम भी यही कहना जूट से सारे गुनाहों का अगाज होता है एक दिन हमें भी हमारे जूट की बहुत बुरी से जा मिलेगी सजा तब तक नहीं मिलेगी जब तक तुम मुह बंद रखो सुनो मुझे तुम्हारी तरह जूट बोलनी के आदत नहीं है माफ करना जूट बोलना सिर्फ मेरे ही करेक्टर में है करीम हलो हाँ में पॉंच रही हूं कुछ चाहिए तो नहीं ठीक है ठीक है बस में आ रही हूं मुझे बताए बगार मेडिसन्स ले रही है जैनब क्या वो मा नहीं बनना चाहती है क्या हुआ है या आपके जहरे का रंग क्या उत्रा हुआ है मेकप के बगार देखकर तो मैं डर गई अच्छा मत आप छोड़ो मैं बस ठक गई थोड़ा सा अराम कर लें आप चलो चलो लेट नहो जाना खयाल रखेगा अपना मैं जा रही है गुद्बाई बेटा माफ करना मैंने तुम्हें कुछ बताया नहीं अजलान ने बता दिया मुझे अजलान को कॉल की थी अपनी बीवी की फिकर करना घलत बात है क्या नहीं नहीं सही किया तो ने मुझे जाना है तो मच जाओ प्लीज मैं चाहतू हम दोनों कुछ वक्त साथ गुजारे लेला दिर्वाजे पर खड़ी है हम दोने अपनी फैमिली शुरू करने का सोचा था आयोब तुम है याद होगा अचानक यह क्यों पूछ रहे हो क्योंके तुम मुझे अगनूर कर रहे हो मतलब वो काम की वज़ा से मेरे पास कुछ जादा वक्त नहीं है मतलब क्या शाम में आकर बात करूँ तुम से हाँ? मुझे अभी सच में देर हो रहे है I love you मुझे अभी से कर दो मुझे अभी से मुझे अभी तुम चाह मुझे अभी से वादा झाल, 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 झाल.